Good morning students. I hope you all are fine beta. So in last class uh, we discussed the gland pancreas और pancreas gland और एड्रेनल ग्लैंड को डिस्कस किया था हमने। आज हम कंप्लीट करते हैं बेटा जो हमारी दो ग्लैंड बची हुई हैं, दो या तीन ग्लैंड बची हुई हैं, तो देखते हैं छोटी छोटी ग्लैंड्स हैं। Pineal ग्लैंड, pineal ग्लैंड आपके ब्रेन में प्रेजेंट है। कहाँ पे प्रेजेंट है बेटा? फोर ब्रेन। देखो ये सेरिब्रम होता है, then यहाँ पे मिड ब्रेन और ये हिंड ब्रेन वाला पोर्शन, ये पोन्स, पोन्स मेडुला ऑब्लिगेंटा और इसको यहाँ पे होता है सेरिबेलम। और इस पोर्शन को जहाँ पे मिड ब्रेन, पोन्स, मेडुला, इसको क्या बोलते हैं बेटा? Brain stem. What we called it? Brain stem. तो होता क्या है एक्चुअली में कि ये जो मेल, ये जो pineal ग्लैंड है जो यहाँ पे लगी हुई है, ये pineal ग्लैंड है बेटा, ये pineal ग्लैंड एक हार्मोन रिलीज करती है, that is melatonin. क्या, कौन सा हार्मोन रिलीज करती है बेटा? मेलाटोनिन। और मेलाटोनिन का काम क्या होता है? हमारी स्लीप और वेक साइकिल को कंट्रोल करना। लाइक होता है ना कि हमें किसी को नौ बजे के आसपास नींद आने लग जाती है, कुछ लोग हैं जो ग्यारह बजे के आसपास होते हैं। तो उसी टाइम पे, जिस टाइम पे कि हम हैबिट बनाते हैं, उसी टाइम पे मेलाटोनिन सिक्रीट होता है। और जब मेलाटोनिन सिक्रीट होता है ना तो हमें नींद आती है। ये कैसे कर पाता है? तो जो ब्रेन स्टेम है ना, ब्रेन स्टेम के अंदर क्या होता है, बहुत सारी एक्सोन्स होती हैं, मीन्स वहाँ पे वाइट मैटर प्रेजेंट है। वाइट मैटर के साथ कुछ ग्रे मैटर भी प्रेजेंट होता है। ग्रे मैटर मीन्स क्या प्रेजेंट होंगी बेटा? सेल बॉडीज प्रेजेंट होंगी। ये एक सिस्टम बनाती हैं जिसको रास बोलते हैं, रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम। इसको उसके साथ कंफ्यूज मत करना जो चैप्टर जो एक्सक्रीशन में मैंने बताया था आपको। ये क्या है बेटा? RAS, simple reticular activating system. Means ये क्या करता है, आपकी बॉडी के अंदर जो मैसेज, आपके दिमाग के अंदर जो मैसेज जाने चाहिए ना, मतलब आप जो सोचते हो जैसे मुझे ये पढ़ना है, मुझे अपनी लाइफ में ये बनना है, तो आप उसको बार बार सोचो, क्योंकि वो सिग्नल्स आपके ब्रेन के पास जाती हैं और आपका ब्रेन ना आपकी बॉडी को उसके लिए प्रिपेयर करता है बेटा, ठीक है। तो मतलब आपके पास आप क्या करना चाहते हो उस चीज़ को बार बार याद किया करो, it will helpful for you, क्योंकि आपका ब्रेन उस चीज़ को सेंस करता है। किसके थ्रू? इस रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम के थ्रू। जो मैसेज आप बार बार सोचोगे ना, वही मैसेज आगे की तरफ जाएंगे आपके ब्रेन के पास। और ये क्या करता है, it control your consciousness. अगर आपका रास काम करना बंद कर देगा ना तो आप कोमा में चले जाओगे, आप किसी मैसेज को सेंस नहीं कर सकते हो। सो मेलाटोनिन एक्चुअली में क्या करता है बेटा, it slows down the RAS. जैसे ही रास स्लो डाउन होएगा, मैसेज जाने कम हो जाएंगे और आप सो जाओगे।
तो इस साइकिल को सिरसेडियन रिदम भी बोलते हैं, डाईयूरेनल साइकिल भी बोलते हैं और स्लीप एंड वेक साइकिल भी बोलते हैं, ट्वेंटी फोर आवर स्लीप और वेक साइकिल। तो ये तो इसका मेन फ़ंक्शन है। बाकी ये और कुछ कामों में भी टांग अड़ाता है, लाइक बॉडी टेम्परेचर को अफेक्ट करता है। ये मेन काम तो हाइपोथैलेमस का था, लेकिन ये भी कर रहा है भैया। ये मेंस्ट्रुअल साइकिल और प्यूबर्टी को भी अफेक्ट करता है। ये फ़ंक्शन किसके होते हैं? एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का। Then ये इम्यूनिटी को अफेक्ट करता है, ये काम तो Thymus ग्लैंड का है। स्किन पिगमेंटेशन में अपना रोल दिखाता है, ये काम मेलानिन हार्मोन का है। तो मतलब अपना मेन फ़ंक्शन के साथ साथ और भी बहुत सारे ये काम कर रहा है। The next gland है बेटा Thymus. सबसे पहले ये समझो कि Thymus ग्लैंड है कहाँ पे। Thymus ग्लैंड कहाँ पे बेटा? डोर्सल सरफेस पे। यहाँ पे क्या होती है? स्टर्नम एक बोन होती है यहाँ पे, सॉरी वेंट्रल साइड पे, हमारे वेंट्रल साइड पे क्या है बेटा? स्टर्नम है, और डॉर्सल साइड पे पीछे वर्टिब्रल कॉलम है। तो ये जो वेंट्रल है, वेंट्रली स्टर्नम है, इसके पीछे मतलब डोर्सल टू स्टर्नम, स्टर्नम के पीछे। और ये जो हार्ट होता है यहाँ पे, हार्ट से ऑर्टा निकलती है, ऑर्टा के आगे, तो मैं ये बोल सकती हूँ ऑर्टा और स्टर्नम के ठीक बीच में कौन सिचुएटेड है? Thymus gland. और इसको थ्रोन ऑफ इम्यूनिटी बोला जाता है। क्यों बोलते हैं इसको थ्रोन ऑफ इम्यूनिटी? क्योंकि हमारे इम्यून सिस्टम की को जो मेंटेन करने वाली सेल्स है ना, वो सारी सेल्स कहाँ पे बनती हैं? Thymus में बनती हैं। Thymus में आके मैच्योर होती हैं एक्चुअली में। देखो बेटा, मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि आपके जितनी भी ब्लड सेल्स हैं वो बनती कहाँ पे हैं? बोन मैरो में। और बोन मैरो में भी कौन सा पोर्शन? Red bone marrow. कौन से पोर्शन में बनती है बेटा? रेड बोन मैरो में। रेड बोन मैरो से सो, सभी सेल्स बनते तो कहाँ पे हैं बेटा? वही बोन मैरो में। बन के कहाँ पे आते हैं? ब्लड वेसल्स में। लेकिन जो ये लिम्फोसाइट्स होते हैं ना, टी लिम्फोसाइट, दो टाइप के लिम्फोसाइट्स बनते हैं बेटा, टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट। तो टी लिम्फोसाइट इमेच्योर होते हैं ब्लड के अंदर, तो ये मैच्योर होने के लिए सर्कुलेशन के थ्रू कहाँ पे आते हैं बेटा? Thymus में। यहाँ पे आके मैच्योर होएँगे। और कौन सा हार्मोन रिलीज करते हैं फिर ये? थाइमोसिन। थाइमोसिन क्या करता है? ये टी लिम्फोसाइट को फाइट करने के लिए प्रिपेयर करता है, ठीक है। मीन्स एक्चुअली में थाइमोसिन का काम क्या है? टी लिम्फोसाइट को मैच्योर करने का है। लेकिन most of them dies, mostly T lymphocyte मर जाते हैं, बहुत कम टी लिम्फोसाइट होते हैं जो मैच्योर होते हैं with the help of thymosin. It means इनका मेन काम क्या है बेटा? सेल मीडिएट इम्यूनिटी को मेंटेन करना। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी कौन सी होती है? ये ट्वेल्थ क्लास का टॉपिक है बेटा, जो आपको वहां पे ज़्यादा क्लियर होगा। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी में क्या होता है, मान लो मेरी बॉडी की ये सेल्स हैं और इनमें आके बैक्टीरिया ने इन्फेक्शन कर दिया, बैक्टीरिया यहाँ पे रहने लग गया है, इसको ख़त्म करने लग गया है।
तो ये टी लिम्फोसाइट्स जाके इन पे अटैक करेंगे और इनको खत्म करेंगी। तो एक देखा जाए तो क्या कर, हो रहा है, मेरी ही बॉडी के सेल that is lymphocyte किसको खा रहे हैं? अपनी बॉडी के सेल्स को। तो ऐसी इम्यूनिटी को क्या बोलते हैं बेटा? Cell mediated immunity. Then B lymphocyte को भी थाइमोसिन की हेल्प चाहिए होती है टू प्रोड्यूस एंटीबॉडीज। एंटीबॉडी कहते हैं ना, एंटीबॉडी प्रोड्यूस हो गई है उसके लिए एंटीबॉडीज बन गई। एंटीबॉडी प्रोटीन्स होते हैं बेटा, जो हर किसी के लिए स्पेसिफिक होते हैं। मान लो अब की बार बैसिलस आया है, मतलब टीबी वाला बैक्टीरिया आया है तो उसके लिए अलग एंटीबॉडी बनेगी, कोई वायरस ने अटैक किया तो उसके लिए अलग एंटीबॉडी बनेगी होती है, तो स्पेसिफिक होती है। तो उनको बनाने में भी कौन हेल्प करता है? थाइमोसिन। Then adult के अंदर थाइमोसिन वेल डेवलप्ड होता है, इसीलिए एडल्ट की इम्यूनिटी ज़्यादा अच्छी होती है। लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है ना तो Thymus का साइज छोटा होने लग जाता है बेटा, और इसकी वजह से बूढ़ों की जो इम्यूनिटी होती है वो कम होती है। इस डिजीज इसको बोलते हैं Thymus एट्रोफीज। Then next और हमारी लास्ट ग्लैंड है बेटा Gonads. गोनैड मेल में टेस्टीज, फीमेल में बेटा ओवेरी। तो मेल में टेस्टीज कहाँ पे? एब्डोमेन के बाहर की तरफ स्क्रोटम वाले पाउच में प्रेजेंट होती हैं पेयर में। These are the testes, this is the scrotum. और इसके अंदर लोब्यूल्स बने होते हैं, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। इस टेस्टिकुलर लोब्यूल को अगर मैं यहाँ बाहर निकालती हूँ तो यहाँ पे दो टाइप के सेल्स होंगे होंगे बेटा। एक तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, क्या होंगे? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, जिनके अंदर स्पर्म्स बनते हैं, और एक दूसरी होती है बाहर लीडिंग सेल्स। कौन सी सेल्स होती हैं? Leading cells. होता क्या है, pituitary gland gonadotropic hormone release करती हैं। हाइपोथैलेमस से पहले हार्मोन रिलीज होएगा, गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, वो जाके पिट्यूटरी पे एक्ट करता है। Then pituitary hormone release करवाती है एलएच और एफएसएच, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये हार्मोन आके एक्ट करता है लीडिंग सेल पे। Then leading sales क्या बनाती हैं? They will produce androgen. क्या बनाएंगी? एंड्रोजन। एक तो एंड्रोजन जाएंगे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में, ये मैंने पहले भी बताया था आपका जब मैं आपको लोकल और डिस्टल, अ, हार्मोन का एग्जाम्पल दे रही थी। तो एक तो एंड्रोजन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में जाते हैं और स्पर्म्स की फॉर्मेशन करवाते हैं। दूसरा एंड्रोजन ब्लड में जाता है बेटा और सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को डेवलप करता है। तो टेस्टोस्टेरोन के फंक्शन क्या क्या हो गए? Testosterone is an example of बेटा एंड्रोजन। तो क्या क्या एग्जाम्पल हो गए? फेशियल हेयर डेवलप करवाना, प्यूबिक हेयर, ये सब क्या है? These all are the secondary sexual characters. Then anaerobic effect Anabolic effect on bone and muscles. Anabolic effect का मतलब होता है बेटा सिंथेसिस, कि बोन और मसल्स में चीज़ें बननी, प्रोटीन बनना स्टार्ट हो जाता है, हम हेल्दी होने स्टार्ट हो जाते हैं। आरबीसी का प्रोडक्शन बढ़ेगा। सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे भी एक्ट करता है और हमारे अंदर libido, libido is sexual desire को प्रोड्यूस करता है। Then sexual organ की डेवलपमेंट करवाता है और मेल में इरेक्शन, पीनस इरेक्शन को प्रमोट करता है। Then female sex hormone किस पे जाके काम करेंगे बेटा? ओवेरी पे। ओवेरी के दो पार्ट होते हैं, एक स्ट्रोमा बाहर वाला और मतलब ये स्ट्रोमा पोर्शन होगा बेटा ओवेरी का, उसमें दो पोर्शन होंगे, बाहर वाला कॉर्टेक्स, अंदर वाला मेडुला। तो ऐसे ही एल एच हार्मोन आके यहाँ पे काम करता है, लुटिनाइजिंग और एफ एस एच हार्मोन। और जो ओवम होता है, ओवम के चारों तरफ इसमें फॉलिकल्स बनने स्टार्ट हो जाते हैं और ये एक स्ट्रक्चर बनाते हैं बेटा जिससे ओवम, मैच्योर ओवम बनता है। और एट the menstrual cycle हम ट्वेल्थ क्लास में डिस्कस करेंगे, तो फोर्टीन डेज जब आता है, near by fourteen days of the menstrual cycle, इस ओवम, ये ओवम में से जो स्ट्रक्चर है वो बाहर निकल जाता है और ये फॉलिकल्स बच जाते हैं। इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं बेटा एल्बाइकन्स। और फिर ये एक स्ट्रक्चर, ये एक हार्मोन, दूसरा हार्मोन रिलीज करता है प्रोजेस्ट्रॉन। मीन्स यहाँ पे दो हार्मोन रिलीज हो रहे हैं बेटा, एक तो एस्ट्रोजन जो कि ये फॉलिकल, ये जो फॉलिकल बना है ना, ये मैच्योर फॉलिकल ये बनाता है, और दूसरा बनता है प्रोजेस्ट्रॉन। एस्ट्रोजन क्या का क्या काम है बेटा? एक तो ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को डेवलप करवाएगा, तो एनाबॉलिक इफेक्ट होगा बोन्स और मसल्स पे, ब्रेस्ट का डेवलपमेंट, हिप्स वाइडर हो जाएंगी फीमेल्स के अंदर, और high pitch voice and growth of uterine lining. Progesterone बेटा प्रेगनेंसी हार्मोन है। अगर यहाँ पे ये जो ओवम रिलीज हुआ है इसका फर्टिलाइजेशन हो जाता है स्पर्म के साथ, तो हर एक मंथ पे हमारी ओवरी प्रिपेयर करती है फीमेल को टू कंसीव the pregnancy या टू कंटिन्यू the pregnancy. तो प्रोजेस्ट्रॉन क्या है? It's an pregnancy hormone. ये क्या करता है, यूट्रस का जो एंडोमेट्रियम लाइनिंग होता है उसको क-, बना के रखता है, उसका वो टूटती नहीं है। दूसरा, help in growth of alveoli, mammary gland के एल्वियोलाई के अंदर ग्रोथ करता है और एल्वियोलाई के अंदर then milk production start होता है because of prolactin hormone, और ऑक्सीटोसिन की वजह से मिल्क का सिक्रीशन होता है बेटा। तो इसके साथ आज हम, हम सभी ग्लैंड्स को पढ़ चुके हैं। सिर्फ हमारा एक टॉपिक बचा है कि बेटा कि हॉर्मोन्स जो हैं वो कैसे एक्शन करते हैं, उनका एक्शन करने का तरीका क्या है, ठीक है। So that will we will discuss in the next video. Thank you, have a nice day बेटा।